अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। स्टूडेंट्स, आज की जो शॉर्ट डेफिनेशन है Biology class 10th ग्लोसरी से ली गई है। आज की शॉर्ट डेफिनेशन Adrenaline की है। स्टूडेंट, Adrenaline जो है ये एक न्यूरोट्रांसमीटर है, यानी इसको यह नर्व सेल्स जो हैं वो प्रोड्यूस करते हैं, यानी नर्व सेल्स की प्रोडक्शन है। सेंट्रल नर्वस सिस्टम या पेरिफेरल नर्वस सिस्टम के जो प्री साइनेप्टिक नर्व्स हैं इस न्यूरोट्रांसमीटर को प्रोड्यूस करते हैं। इस न्यूरोट्रांसमीटर का जो बेसिक पर्पस होता है स्टूडेंट्स, या जो फिजियोलॉजिकल फंक्शन होता है Adrenaline का, इसको इसका दूसरा नाम हम एपिनेफ्रिन भी कहेंगे। इसका जो बॉडी के अंदर काम है ये स्टूडेंट्स सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम, यानी हमारी बॉडी के अंदर जो सिंपैथेटिक रिएक्शंस होते हैं उसको अफ़ाल करने के लिए, या ये बॉडी के अंदर हम आ, इस तरह इसकी शॉर्ट डेफिनेशन कर सकते हैं कि a hormone that prepares body to overcome emergency situation, यानी बॉडी में जो fear, fight and flight functions हैं वो इस न्यूरोट्रांसमीटर की बदौलत होते हैं। जब कभी स्टूडेंट्स, इसकी बहुत बड़ी एग्जांपल है, जब किसी भी एडवर्स कंडीशन से आप गुजर रहे हों, कभी-कभी आ, आप, आपके पीछे कोई कुत्ता ही पड़ जाता है या कोई एनिमल ही पड़ जाता है, तो अचानक से आपका जो हार्ट रेट है वो ज़्यादा हो जाता है, आपकी ब्रीदिंग जो है वो ज़्यादा हो जाती है और आप जो है वो बड़ी स्पीड से भागना शुरू कर देते हैं। हालांकि इससे पे प्रीवियस जो कंडीशन थी वो ऐसी नहीं थी, यानी किसी भी एडवर्स कंडीशन से निपटने के लिए जब हमारी बॉडी जो है, हमारा सेंट्रल नर्वस सिस्टम जो है वो इस न्यूरोट्रांसमीटर एपिनेफ्रिन को प्रोड्यूस करता है, तो इस एपिनेफ्रिन या Adrenaline हार्मोन्स के प्रोड्यूस होने पे बॉडी जो रिस्पॉन्स देती है वो रिस्पॉन्स जो होता है वो वो सिंपैथेटिक रिस्पॉन्स होता है। यानी ये एपिनेफ्रिन हमें एमरजेंसी की सिचुएशन से निकालने के लिए सिंपैथी देती है और एमरजेंसी कंडीशन से निकालने के लिए जो भी बॉडी का मैकेनिज़्म होता है वो Adrenaline या एपिनेफ्रिन न्यूरोट्रांसमीटर की बदौलत होता है। ये थी स्टूडेंट्स Adrenaline या एपिनेफ्रिन की शॉर्ट डेफिनेशन। मिलते हैं अगली डेफिनेशन के साथ। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।